नमस्कार, SV Online Classes में आपका स्वागत है प्यारे बच्चों, आज हम Class First Hindi Medium सब्चेक्ट इंग्लिश के लिए आज हम Fruit's Name सीखेंगे तो सबसे पहले Fruit की स्पेलिन आपको ध्यान में होने चाहिए F-R-U-I-T, Fruit मिस फल होता है S लगने से यानि कि Fruit's बहुँ अचन हो जाता है बहुत सारे फलों के लिए F-R-U-I-T-S, Fruit's यानि फल तो सबसे पहले आपको जो दिखाई दे राजित्र में इधर यह मेंगो का है यह है आम, आम फलों का राजा होता है M-A-N-G-O, मेंगो यानि आम तो देखिए बहुत इस्वातिस्ट फल है और इसमें जैसे बच्चे आम का जूस भी पिते हैं और वेसे भी आम खाते भी हैं तो आम को फलों का राजा मनना गया है सबसे स्वातिस्ट फलों में से मनना गया है M-A-N-G-O, मेंगो यानि आम आगे है सेव, देखिए आपको दिख रहा है सामने A-P-L-E, एपल यानि सेव आगे ये दिख रहा है, देखो आदा छिला हुआ दिख रहा है आपको छिला हुआ दिखाया गया है, ये है बनाना B-A-N-A, बनाना यानि केला तो केला भी आप दूद के साथ मिक्स करके भी बनाना सेख बनाते हैं, और सीधा भी खाते हैं केले के बारे बताया जाता है कि अगर तनाव में हो तो आपकेला खाए, तो आपका तनाव कम हो जाता है तो यह है केला इधर देखिए जो सामने दे रखा है यह है तरबूज डवल्यू ए टी ए आर मेलोन वाटर मेलन यानि तरबूज आगे है मस्क मेलन म-U-S-K-M-E-L-O-N मस्क मेलन यानि खरबूज तो बच्चो देखो इधर है वाटर मेलन इधर है मस्क मेलन यह है तरबूज और यह खरबूज इसके अंदर आपको स्पेलिंग याद करने में असानी रहेगी इसके साथ वाटर के साथ क्या लगा है मेलन और इधर मस्क के साथ क्या लगा है मेलन तो यह जो मेलन की स्पेलिंग है M-E-L-O-N यह आपकी इसमें और इसमें दोनों में क्या है सेम है दोनों में सेम है तो आपको याद करने में असानी रहेगी इससे आगे है ओरेंज O-R-A-N-G-E औरेंज यानि संत्रा जो एक रस्दार फन है बड़ा ही मतलब स्वादिष्ट होता है और सब बच्चे पसंद भी करते हैं ज्यादा तर यह सर्दी के दिनों में होने की वज़े से बच्चों को अच्छा भी लगता है लेकिन ठंडा भी लगता है आगे हैं Grapes G-R-A-P-E-S Grapes यानि अंगूर अंगूर में आपने लोंबडी की कानी भी सुनी होगी कि जब लोंबडी का अंगूर नहीं मिलते हैं तो वो बोलती है कि ये तो खट्टे हैं खट्टे हैं अंगूर चलो यहां से दूर उसे भी बड़े स्वादिष्ट लगते हैं लेकिन मिल नहीं पाने की वज़े से वो कोई भाहना वलाती है आगे है पाइन एपल तो ये स्पेलिंग उपर जो एपल की स्पेलिंग आपको पहले देखने को मिली इदर सामने देखिए ये जो एपल की स्पेलिंग है एपल एडवल पी अली एपल यानि सेव तो इसमें क्या जूड़ा हुआ है पाइन के साथ एपल जूड़ा हुआ है क्या जूड़ा हुआ है पाइन के साथ एपल P-I-N-E-A-W-P-L-E पाइन के साथ जूड़ा है एपल की सेव की जो स्पेलिंग है वो सेम टु सेम आपको याद है तो इसमें आपको इतना ही याद करना होगा पी आई एन ए आगए दिया है एपल तो हो गया पाइपल पाइन एपल अनानास यह भी फ्रूट आपने घाया होगा लेकिन ये कम तर मिलता है ज़्यादा अपने जैसे संतरा, सेव, केला, अंगूर ये सब ज़्यादा तर अपने को मिलते हैं और सामानत ज़्यादा महेंगे भी नहीं होते हैं तो अननास थोड़ा महेंगा रहता है इस परकार हमने आज अपनी बुक में से लगबग आड़ स्पेलिंग्स है आड़ फूर्ट्स नेम जो हमने सिखें तो अब हम इसे चार लाइनों की कोपी में लिखना सिखेंगे तो प्यारे बच्चो आप भी इसे चार लाइनों की कोपी में लिखना सीखे और इस वरक को सुन्दर सुन्दर करना है और याद भी करना है ये मैंने आपकी स्विधा के लिए चार लाइन की कोपी में लिखा है ताकि आपको कोई समस्या नहीं हो तो सबसे पहले आप देखिए यहां लिका फूर्स अफ आर यू आई टी एस फूर्स अन ए एम ए नेम फलों के नाम फलों के भी नाम होते हैं जैसे आपका नाम है फलों के भी नाम है नाम के भी ना पैचार नहीं होती है नाम लेने से मैं पता जलता है कि हाँ ये आम किस पेल नहीं है ये सेव की है इसे अलग लग तो देखिए M A N G O मैंगो यानी आम तो इसके लिए आप देखेंगे जैसे M मैंने लिखा है तो M की पूरी ऐसी दी लाइन जाने के बाद उपर से नीचे तक इस लाइन को टच कराना है तीनो लाइनों में पूरा पूरा M को बनाना है फिर A और N को बीच की दो लाइनों में लिखेंगे G को first line को छोड़ने बाद निच्चे की 3 लाइनों में लिखेंगे और फिर ऐसे ही O को बीच की 2 लाइनों में लिखेंगे तो यह हो गया M, A, N, G, O Mango यानि ARM इसी परकार A को उपर की 3 लाइनों में डवल पी को उपर की एक लाइन चोड़ने बाद निच्चे की तीन लाइनों में लिखेंगे और एल तीन में और बीच की दो लाइनों में ए ए डवल पी एल ए एपल यानी सेव बी ए अन ए अन ए बनाना यानी केला डवल ए टी ए आर वाटर मेलन यानी तरबूज तो इसमें भी आप सामने देख रहे हैं डवल पी उपर की तीन लाइनों तक टच किया है ए को बीच की दो लाइने और इसी प्रकार टी उपर की तीन लाइने इसी प्रकार बनाना में एक बीच की तीन लाइनों होगे एक बीच की दो लाइनों होगे इसे आगे मस्क मेलन अम यू अस के मस्क इसमें भी एम आपको तीन लाइनों में दिख रहा है मस्क मेलन यानि खरबूज तो इसमें ओ को उपर की तीन लाइनों में लिखेंगे और जी को नीचे की तीन लाइनों में बाकिस सब आपको बीच की दो लाइनों में दिखाई दे रहे हैं O, R, A, N, G, E, Orange यानि संत्रा G, R, A, P, E, S, Graps यानि अंगूर P, I, N, E, A, W, P, L, E Pineapple के साथ उपर जो एपल दिया है सेम स्पेलिंग यहाँ जूड़ी हुई है Pine, Apple, यानि अनानास तो इस परकार हमने ये जो 8 स्पेलिंग थी इनको चार लाइनों की कोपी में पढ़ा तो प्यारे बच्चों अब आप सामने देख रहे हैं सबसे पहले जो चितर दिया है वो चितर है Mango का इसका चितर है Mango Mango की स्पेलिंग मैंने इदर चार लाइनों की कोपी में लिखी है तो इसे आप यहाँ Capital Letters में दे रखा है बड़ी ABC में दे रखा है लेकिन जब हम कोपी पर लिखते हैं तो जो पहला अकसर है स्पेलिंग का पहला अकसर वो Capital Letters में यानि बड़ी ABC में लिखा जाता है और उसके बाद के जो सभी छोटी ABC में लिखे जाते हैं तो इसी परकार आप देखी Apple को स्पेलिंग यहाँ दे रखी है और Apple की स्पेलिंग को मैंने यहाँ चार लाइनों में भी लिख के बताए है तो इस तरह से जो स्पेलिंग सापको यहाँ दे रखी है आम और सेव के बाद में देखो बनाना, गेला, वाटर मेलन, तरबूज, मस्क मेलन, खरबूज, औरेंज, संतरा, ग्रेप्स, अंगूर, पाइनेपल, अननाना यह सभी की सभी मेंने चार लाइनों की कोपी में यहाँ आपको आपकी स्वीदा के लिए लिख के दिखाई है तो आप इसे साफ और सुन्दर अपनी कोपी में सुन्दर हैंड राइटिंग में लिखें और इसे याद करें अगर आपको एक साथ याद नहीं होती है तो आप चार-चार स्पेलिंग करके दो दिन में इसे याद करें क्योंकि बीच में एक दिन वीडियो का गेप रहता है और एक बात ये भी है कि जिस दिन आपको इंग्लिस का वरक मिलता है उसके साथ आपको जो दूसरा वरक है वो तो ओरली होता है उसे खाली सुनना होता है तो लिखने का वरक ये एक ही होता है इसलिए आप लिखने में और याद करने में बिल्कुल भी लापरवाईने करें एपल की स्पेलिंग एपल बनाना मेंगो औरेंज ये चार तो आपने पहले सिक히 हुई है और दो स्पेलिंग जैसे वाटर मेलन है मस्क मेलन है यह तो बिल्कुल सेम टू सेम है और एपल के तरह ही पाइनेपल की है तो इस तरह आप इनको गार्जन की साहता से सिखें ताकि आपको सीखने में स्विदा हो तो आप इस वर को पूरी इमानतारिस के साथ करें साथ सुन्दर लिखें और याद करें थैंक यू स्टूडेंट्स